दोस्तो हिंदी सिनेमा के वीद्यानी की रणवीर सिंग बहुती नटकर शरारती और चुलबुले किश्म के इंसान है उनसे हाथ मिलाने वाले लोग उनकी पकर के कायल है और जब वह दूसरों को गले लगाते हैं तो उसमें भी गरम जोशी होती है दोस्तो हिंदी सिनेमा के दूसरे कलाकारों की तरह उप्चारिकता में बिल्कुल भी यकीन नहीं रखते हैं लेगिन दोस्तो इतना खुसमिजाज एक्टर अगर कुछ देखकर रोब पड़े तो जाईर सी बात है कि जो कुछ देखा वो दिल को छूग गया होगा जियां दोस्तो रनवीर सिंग अपनी को एक्टर आलिया बट के साथ इन दिनों अपनी अपकमिंग फिलम गली बोई के पर्मोशन में व्यासत है इसी पर्मोशन के सिलसिले में दोस्तो वो एक दांस रेल्टी शो का हिस्सा बनने पहुंचे दोस्तो रनवीर के आने की बात पक्की होते ही शो के सारे बच्चे कुछ खास तैयारी में पहले से ही लगे वे थे लेकिन बच्चों ने स्टेज पर जो पर्फॉर्म किया वो रनवीर की कल्पना से बहुत ही परे निकला जियां दोस्तो रनवीर की क्रियेटिविटी टीम ने रनवीर के स्वागत के लिए एक खास डांस मेडले तियार किया था इस डांस मेडले में दोस्तो रनवीर सिंग की बच्चपन से ही सिनेमा को लेकर दिवान गी फिर बड़े होकर अमेरिका में पढ़ाई और मुंबई वापस आकर एक सूपरस्टार बनने से पहले के संगर्स को उन पर फिल्माए गए एक खास गाने के जिरिये पेश किया गया दोस्तो यह गाना था रनवीर सिंग और सोनाकसी सीना की फिलम लुटे रहा का गाना जिन्दा हूँ यार दोस्तो इस गाने को याद करके और इस गाने पर बच्चों की परफोर्मेंस देखकर रनवीर सिंग बहुत ही बावुक हो गए थे और जैसे जैसे गाना आगे बरता गया रनवीर सिंग खुद पर काबू नहीं रख पाए और रनवीर सिंग को रोता देख का सेट पर एकदम सा सन्नाटा चा गया और आलिया बर्ट वर सेट पर मौझू दूसरे कलाकार ने बड़ी मुश्किल से रनवीर सिंग को सेर्च किया दोस्तो सेट पर मौझू लोगों के मताबिक रनवीर सिंग बच्चों की तरह फफ़क फफ़क कर रो पड़े थे दोस्तो वो इतना बाव वीहल हो गए कि उन्हें वापस सामनी होने में काफी समय लग गया और इस दोरान शो की शुटिंग भी रुकी रही दोस्तो इसके बाद में रनवीर सिंग अपनी कुर्सी छोड़के बच्चों के पास पहुंच गए और उन्हें बच्चों को काफी सराहा और प्यार दूलार किया दोस्तो इसके बाद में रनवीर सिंग ने बच्चों के जाद अपनी फिलम गली बोई के गाने पर काफी डांस भी किया दोस्तो आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले